ये जो ब्लर आप देख रहे हैं, ऐसा ब्लर मुझे अपनी आंखों से दिखता है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि मैं एक ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ और एक वीडियो एडिटर हूँ। करीब 15 से 16 घंटा कंप्यूटर स्क्रीन पर मेरा काम होता ही होता है। मैं इतना स्क्रीन पर अपना टाइम स्पेंड करता ही करता हूँ। इससे हुआ ये है कि मुझे दूर का ब्लर दिखने लगा है, मतलब मेरा नंबर प्लस में बढ़ गया है। और मुझे मेरे आई डॉक्टर ने कहा है कि ऐसा इसलिए हुआ है कि तुम्हारी पास में देखते रहने से तुम्हारी पास की देखने की मसल बिल्ड हो गई हैं। अब जो मसल बिल्ड हो गई हैं उन्हें रिड्यूस करना होगा, उनको कम करना होगा। कम कैसे होंगी? उन्होंने मुझे एक रूल बताया, वो था ट्वेंटी ट्वेंटी रूल। इसको अगर मैं फॉलो करूँगा तो जो मेरा नंबर है वो रिड्यूस हो सकता है। और मुझको एक आई ग्लासेस दे दिया और वो आई ग्लासेस ये है, इसकी हेल्प से मैं बहुत दूर तक देख सकता हूँ। जैसा मेरी आई नॉर्मल थी वैसा ही मैं देख पाता हूँ। मुझे शौक से चश्मा पहनना बहुत अच्छा लगता है। सब किसको बेकार लगता है कि हमारे पास अच्छे आई ग्लासेस हों, सब पहनते हैं। तो ये मेरी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, ये मेरी शौक़ होनी चाहिए। तो मैं चाहता हूँ यार ये नंबर है मुझे घटाना है कैसे भी करके। तो मैंने यूट्यूब पर सर्च किया, मुझे दो वीडियो मिली SatvicMovement की, और ये दोनों वीडियो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। जो नॉलेज उसमें दिया गया काफ़ी इफेक्टिव लगा और मुझे लगा कि इन एक्सरसाइजेज को और इन टिप्स को फॉलो करना चाहिए। तो फॉलो करने के लिए मैं तैयार हूँ और आज एक ओपन चैलेंज ले रहा हूँ कि हाँ, मैं उन एक्सरसाइजेस को जो टिप्स मुझे वीडियो में बताई गई हैं उनको प्रॉपर फॉलो करूँगा। और करीब मैं दो तीन महीने तक करने वाला हूँ। करीब तीन महीने तक मेरी सारी प्रैक्टिस होंगी, सारी एक्सरसाइजेस होंगी, जो भी उस वीडियो में बताया गया है वो मैं सब फॉलो करूँगा प्रॉपरली। और रही बात कि रिज़ल्ट आएगा कि नहीं आएगा, तो रिज़ल्ट देखने के लिए आप इस ब्लॉग सीरीज़ को देखते रहेंगे कंटिन्यू। मैं पंद्रह दिन में या एक महीने में एक और वीडियो लाऊंगा इसी सीरीज़ में, ताकि उसमें क्या रिज़ल्ट मुझे आए हैं, कोई फ़ायदा पड़ा है या नहीं पड़ा है, वो मैं सब आपके साथ शेयर करूंगा। ताकि अगर आप भी ऐसा करने की सोच रहे हैं तो आपको एक इफेक्टिव भी मिल जाए कि हाँ, ये काम करता भी है या नहीं करता है। मैं कोई स्पॉन्सर नहीं कर रहा हूँ, ये मेरी पर्सनल प्रॉब्लम है और ये रही मेरी प्रिस्क्रिप्शन और ये रही सारी टिप्स, ये जो मैं फॉलो करने वाला हूँ। तो मुझे मेरे आई डॉक्टर ने रिकमेंडेड किया है कि आपकी आंखों का नंबर बढ़ गया है और आपको कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। और दूसरा ऑप्शन उन्होंने बताया था कि सर्जरी से ये नंबर हटाया जा सकता है, लेकिन सर्जरी मुझे नहीं करवानी है। मुझे लगता है कि वो आइडिया सही नहीं है और मुझे लगता है कि इन वीडियोज़ को अगर मैं फॉलो करूँगा तो शायद जो मेरी मसल्स बिल्ड हुई हैं पास को देखने के लिए वो शायद घट सकती हैं, रिड्यूस हो सकती हैं और मेरी आंखें पहले जैसी नॉर्मल हो जाएंगी। तो यही यार कि मैं इस चैलेंज को ले चुका हूँ और इसको मैं कंटिन्यूसली फॉलो करूँगा और इस ब्लॉग सीरीज़ में आपको अपडेट देता रहूँगा क्या मेरी आंखों का नंबर घट रहा है, रिड्यूस हो रहा है। और मैं हर महीने में शायद आई टेस्ट भी करवाऊँगा, तो जिससे हम टेस्ट कर पाएंगे कि मेरा नंबर कम हुआ है कि नहीं हुआ है। Hope you like it this video. Bye.